बात कर रहे हैं ज्योमेट्रिकल ISOMERISM इन क्यूमुलिन, तो लिख लीजिए ज्योमेट्रिकल ISOMERISM इन क्यूमुलिन। देखिए हमारा पॉइंट ये है कि क्यूमुलिन होती क्या है। पहले तो ये, यदि आपको ऐसा लगे किसी ऑर्गेनिक कंपाउंड में सारे कार्बन एक दूसरे के साथ डबल बॉन्ड से जुड़े हुए हैं, अटैच्ड हैं, तो उसे हम क्यूमुलिन कहते हैं। तो कुल मिला के आसान भाषा में इन केस लिखिए यहाँ पर, in case when all carbon of organic compound attached by double bond then called cumulene. देखिए सिंपल सा लॉजिक है, मैं स्टार्ट करता हूं इस कंपाउंड को देखते हुए। क्या सारे कार्बन एक दूसरे के साथ डबल बॉन्ड से जुड़े हुए हैं? हाँ। इस पे कौन सा हाइब्रिडाइजेशन है? sp2, क्योंकि एक पाई है। इस पे दो का पाई है sp, इस पे एक ही पाई है sp2। क्या sp3 होगा यहाँ पर? नहीं, यहाँ आपको sp3 देखने को नहीं मिलेगा। तो sp2, sp, sp2, is that clear? तो मेरे लिए ये सा-, ये क्यूमुलिन क्या हो गई? एक ऐसी क्यूमुलिन हो गई जो प्लेनर लग रही है शक्ल से। क्यों? क्योंकि सारे sp2 या sp हाइब्रिडाइज्ड है। अभी ज्यादा नॉलेज नहीं है, लग रही है प्लेनर है, होगी या नहीं होगी ये बात की बात है। अगर यही चार कार्बन की होती है, कौन सा हाइब्रिडाइजेशन होता? sp, sp2। मुझे ये देखना है पहले कि क्या वास्तव में मैंने जो सोचा है वो सही है या नहीं है, यानी ये sp2 है, ये प्लेनर है या नहीं है। तो मैं इस क्यूमुलिन पे गया हूं, ध्यान से सुनना। ये कार्बन है, ये sp हाइब्रिडाइज्ड है क्योंकि इसके ऊपर दो पाइप है, एक इधर है एक इधर है, बिल्कुल ऐसे ही, एक इधर एक इधर, ठीक है। ये लीनियर है, ये प्लेनर है, ये प्लेनर है, तो ये दोनों प्लेनर है, लेकिन यह कहीं नहीं लिखा कि ये दोनों प्लेन कोप्लेनर है, तो दोनों प्लेन एक दूसरे के साथ कोप्लेनर नहीं है। कोई समझ में आया? तो ये आपके पास क्यूमुलिन दिख रहा है, कहीं से भी आपको प्लेनर दिख रहा है? नहीं, मुझे भी नहीं दिख रहा। Are you getting this point? तो ये क्या है? नॉन प्लेनर है। नॉन प्लेनर में अगर आप इसमें रिस्ट्रिक्शन देखेंगे तो है बहुत ज्यादा है, ठीक है। तो इस रिस्ट्रिक्शन का वजह क्या है यहाँ पर? पाई बॉन्ड होना। लेकिन कुछ इस तरह के स्ट्रक्चर है कि ये प्लेनर नहीं है।
अगर मैं ये बॉन्ड तोड़ के यहां लगा देता हूं तो बताओ वायलेट और पिंक में जो डिस्टेंस पहले थी अब भी वही है या अलग हो गई? वही है। देखो ध्यान से, वायलेट और पिंक में वही डिस्टेंस है, भले वो वायलेट इधर हो या इस तरफ हो। दिख रहा है? जो रेड और पिंक में वही है, सॉरी वाइट और पिंक में वही है, वायलेट और पिंक में भी वही है, वाइट और वाइट में वही है, भले वाइट उस तरफ हो या इस तरफ हो। तो इस तरह के कंपाउंड में एक अलग ही तरह की स्ट्रक्चर देखने को मिल रही है, जिस कारण हमें अगर वाइट और वाइट के बीच में बॉन्ड डिस्टेंस चेंज नहीं हो रही है, चेंज करने के अलावा से भी, तो इसकी प्रॉपर्टी भी चेंज नहीं हो रही है, प्रॉपर्टी भी चेंज नहीं हो रही है, तो ये हमारे लिए जीआई नहीं देगा। तो हमने क्या किया, पहले तो ये लिखा क्यूमुलिन, फिर लिखा ये वाली, अगर क्यूमुलिन नहीं होती, ये तो सिंपल एल्कीन है हमारा, क्या है एल्कीन, ये क्यूमुलिन है, क्यूमुलिन, इसका एक और नाम है एलीन, सारे एल्कीन है एलीन। तो ये हमारे लिए क्या है, प्लेनर, नॉन प्लेनर, और जो प्लेनर है, जो प्लेनर है हमारे लिए उसकी खास बात क्या है कि वो जीआई शो करेगी, show GI, not show GI. Clear है कॉन्सेप्ट्स? एक जीआई शो करेगी और एक नहीं करेगी, समझें इसको।